Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIVclasses. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे फिक्स EXCHANGE RATE। ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने मेरिट्स और डिमेरिट डिस्कस करी थी किसकी, फ्लेक्सिबल की। तो ये हमारी फोर्थ वीडियो EXCHANGE RATE पे, EXCHANGE RATE हो लो या फॉरेन EXCHANGE RATE का हो, एक ही बात है, तो आप कंफ्यूज मत होना। सबसे पहले वीडियो हमने फॉरेन EXCHANGE RATE की करी थी, नेक्स्ट वीडियो हमने फ्लेक्सिबल EXCHANGE RATE पे करी थी, फिर उसके बाद उसके मेरिट्स और डिमेरिट्स। अब हम पढ़ेंगे फिक्स EXCHANGE RATE क्या होता है। ठीक है, और दोनों ही सब्जेक्ट के लिए इम्पॉर्टेंट है टॉपिक। ये मैंने आपको तीनों ही वीडियोस में बताया और इस वीडियो में भी मैं आपको बोल रही हूँ कि ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है आपके दोनों ही सब्जेक्ट के लिए। और अब आपके एग्ज़ाम कभी भी हो सकते हैं, नेक्स्ट वीक में शायद आपका एडमिट कार्ड आ भी सकता है, तो आप अपने आप को प्रिपेयर कर लीजिए एग्ज़ाम्स के लिए। तो और अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं मेरी, तो मैं आपको बता दूं मेरे चैनल पे आपको, अगर आप IGNOU से मास्टर्स कर रहे हैं ECONOMICS में, तो सभी वीडियोस मिल जाएंगी, सभी सब्जेक्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहाँ से क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। Fixed EXCHANGE RATE refers to a system in which exchange rate for a currency is fixed by the government. Fixed नाम से ही पता लग रहा है, हिंदी में से बोलते हैं स्थिर विनिमय दर। ठीक है, तो ये वो सिस्टम है EXCHANGE RATE का जिसमें EXCHANGE RATE फिक्स किया जाता है, किसके द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा, ठीक है, सरकार के द्वारा। A fix exchange rate sometimes called peg exchange rate, इसे कई बार क्या बोला जाता है, पैग्ड EXCHANGE RATE भी कहा जाता है। The basic purpose of adopting this system is to ensure stability in foreign trade and capital movement. भाई मेन पर्पस क्या है इस सिस्टम को अडॉप्ट करने का, इससे क्या बनी रहती है फॉरेन ट्रेड में और कैपिटल मूवमेंट में, ठीक है, स्टेबिलिटी बनी रहती है, स्थिरता बनी रहती है। भाई फ्लेक्सिबल में क्या स्थिरता नहीं रहती, अनसर्टेनिटी रहती है, अनिश्चितता रहती है। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो EXCHANGE RATE है वो किसी के थ्रू डिसाइड होता है, सप्लाई और डिमांड फोर्सेस की वजह से, जो फ्लक्चुएट होते रहते हैं। ठीक है, और यहाँ पे एक बार EXCHANGE RATE अगर फिक्स हो गया तो वो कुछ टाइम के लिए क्या रहता है, फिक्स रहता है, तो जो फॉरेन ट्रेड और कैपिटल मूवमेंट है उसमें स्टेबिलिटी बनी रहती है। To achieve stability government undertakes to buy foreign currency when the exchange rate becomes weaker and sell foreign currency when the rate exchange get stronger. तो स्टेबिलिटी बनाने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है कि जब करेंसी क्या EXCHANGE RATE क्या हो रहा है, वीकर हो रहा है, तो वो फॉरेन करेंसी को क्या करती है, बाय करती है। ठीक है, और जब EXCHANGE RATE क्या हो जाता है, स्ट्रॉन्गर हो जाता है, तो फॉरेन करेंसी को सेल करती है। ठीक है, For this, government has to maintain large reserve of foreign currency to maintain the exchange rate at the level fixed by it. तो इस टाइम इस वाले मेथड में, ठीक है, फिक्स फ्लेक्सिबल में इतने रिजर्व की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि भाई वहाँ डिमांड और सप्लाई की फोर्सेस के थ्रू होता है और क्या होता रहता है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट होता रहता है, तो इतने रिजर्व की ज़रूरत नहीं होती। लेकिन यहाँ पे अगर सेल और बाय करना है, किसको देख के कि EXCHANGE RATE स्ट्रॉन्ग हो रहा है या वीकर हो रहा है, भाई करेंसी अप्रिशिएट होगी तो क्या होगा, सेल करेंगे हम, और करेंसी डेप्रिशिएट होगी तो हम क्या करेंगे, बाय करेंगे फॉरेन करेंसी। क्योंकि डेप्रिशिएट में क्या होता है भाई, करेंसी हमारी उनके दूसरी करेंसी के मुकाबले में क्या हो जाती है, वीक हो जाती है। जैसे हम एक ही एग्जांपल लेके चल रहे हैं कि भाई एक डॉलर सिक्सटी से, पहले सिक्सटी था, अब एक डॉलर हो गया सिक्सटी फाइव का, तो हमारी करेंसी यहाँ वीक हो गई है, क्योंकि अब वो एक डॉलर में हमारे देश से कितने का सामान खरीद सकते हैं, सिक्सटी फाइव का। तो यहाँ पे क्या होगा कि हम फॉरेन करेंसी बाय कर रहे हैं, बाय कर रहे हैं मतलब हमारा एक्सपोर्ट बढ़ रहा है, हमारी तरफ क्या आ रहा है, डॉलर खिंचा हुआ आ रहा है, ठीक है, डॉलर हमारी तरफ आ रहा है, हमारे देश की तरफ आ रहा है, ठीक है। और अगर क्या हो जाएगा, एक डॉलर फिफ्टी का हो गया है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, EXCHANGE RATE हम सेल करेंगे, क्या मतलब अपनी करेंसी सेल कर रहे हैं, हम वहाँ का सामान खरीदेंगे, क्योंकि अब पहले हमें कितने रुपीज़ देने पड़े थे, सिक्सटी फाइव रुपीज़, अब हमें कितने रुपए देने पड़े एक डॉलर के लिए, पचास रुपये, तो हम वहाँ का सामान खरीदेंगे तो जो हमारी करेंसी है वो उनके देश में जाएगी। क्लियर हुआ? तो इसी, इसी चीज़ को मेंटेन करने के लिए क्या करना पड़ता है, गवर्नमेंट को यहाँ रिजर्व रखना पड़ता है। गवर्नमेंट देखती है भाई इस टाइम पे भाई हम एक प-, मतलब पर्टिकुलर करेंसी या डॉलर को ही हम लेके चलते हैं कि भाई एक डॉलर इस टाइम पे इतनी करन-, अ, इतने रुपीज़ के इक्वल है, तो गवर्नमेंट को लगता है कि भाई हाँ अब ये ठीक है, तो उस टाइम पे क्या कर देती है गवर्नमेंट, फिक्स कर देती है, ठीक है, कि बाय करना है कि सेल करना है, तो वो गवर्नमेंट देखती है, ठीक है। लेकिन अब तो फ्लेक्सिबल EXCHANGE RATE का यूज़ है, फिक्स EXCHANGE RATE का यूज़ नहीं होता है। Under this system each country keeps value of its currency fixed in terms of some external gold. इस सिस्टम में क्या होता था, सभी जो कंट्री हैं वो अपनी करेंसी को एक, एक एक्सटर्नल स्टैंडर्ड के इक्वल फिक्स कर देती है। अब एक्सटर्नल स्टैंडर्ड में क्या हो सकता है, गोल्ड, सिल्वर, कोई भी प्रीशियस मेटल हो सकता है, ठीक है, अनदर कंट्री करेंसी और even some internationally agreed unit of account. और कु-, और ये भी हो सकता है कि एक यूनिट को लेके पूरा जो, अ, इंटरनेशनली है, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय जितने भी विश्व हैं, अ, सॉरी जितनी भी कंट्री हैं विश्व में, वो सारी क्या हो जाएं, उसके लिए तैयार हो जाएं, ठीक है, कि पर्टिकुलर यूनिट के लिए कि भाई हम इस पर्टिकुलर करेंसी में अपनी करेंसी को क्या करेंगे, एक्सचेंज करेंगे। अभी वो एग्जाम, अभी हम देखते हैं कैसे, आगे हम देखते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। In earlier times exchange rate of all major country were fixed according to the gold standard. दो सिस्टम थे फिक्स EXCHANGE RATE में, क्या एक GOLD STANDARD जो 1870 से 1914 तक था, ठीक है, फिर दूसरा था BRETTON WOODS STANDARD जो 1944 से 1971 तक था, ठीक है। अब according to gold standard external value of all currency were maintain by fixing their price in terms of gold. भाई GOLD STANDARD में क्या था कि सभी करेंसियों को किसके अगेंस्ट फिक्स कर दिया गया था, प्राइस उनका गोल्ड की टर्म्स में, ठीक है। एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा। Central bank of each country was ready to buy and sell unlimited quantity of gold. और हर, हर देश का जो सेंट्रल बैंक था वो क्या अनलिमिटेड क्वांटिटी खरीदने के लिए तैयार था, किसकी खरीदने और बेचने के लिए, किसकी, गोल्ड की, क्योंकि किसके टर्म्स में फिक्स हो रही थी सभी की करेंसी, GOLD STANDARD में। तो इंडिया का सेंट्रल बैंक कौन है ये आपको बताना है, comment करके जल्दी जल्दी बताना कि भाई इंडिया का सेंट्रल बैंक कौन सा है। बहुत ईजी है, सब आपको पता ही होगा, तो comment करके ज़रूर बताना।
तो एग्जाम्पल समझते हैं, देखो एक डॉलर पाँच ग्राम के बराबर है, ठीक है, फाइव ग्राम के बराबर है, और वन रुपी कितने के बराबर है, टू ग्राम ऑफ गोल्ड के बराबर है। तो एक डॉलर कितने के बराबर हो गया भाई, पहले गोल्ड में टर्म चेंज करा, उससे हमें पता लगेगा कि भाई एक डॉलर कितने रुपीज़ के बराबर, तो एक डॉलर कितने रुपीज़ के बराबर है, टू पॉइंट फाइव। फाइव को हमने किससे डिवाइड कर दिया, टू से, तो कितना आ गया, टू पॉइंट फाइव। क्लियर हुआ भाई, एक डॉलर कितने के बराबर था, फाइव ग्राम के, ठीक है। फिर एक वन रुपी कितने के बराबर, टू ग्राम के। तो अब हम इन दोनों को क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, तो इससे हमें पता लग जाएगा कि एक डॉलर कितने रुपीज़ के बराबर होना चाहिए, टू पॉइंट फाइव रुपीज़ के। क्लियर हुआ। अब नेक्स्ट है ब्रेटन वुड सिस्टम। इसमें गोल्ड को रिप्लेस कर दिया गया था यूएस डॉलर से। यहाँ पे किसको माना गया था ब्रेटन वुड में, गोल्ड की जगह किसका यूज़ हो रहा था, यूएस डॉलर का। Under this system all currency were pegged और related to US dollar at a fix exchange rate. यहाँ पे सब करेंसी को किसमें पैक कर दिया गया था कि भाई किसके अगेंस्ट में रखे जाएंगे, यूएस डॉलर के, ठीक है। जैसे वहाँ गोल्ड है तो यहाँ डॉलर के उसमें एक्सचेंज हो रहा था कि भाई डॉलर को एक फिक्स मान लिया गया था कि इसके अगेंस्ट में रखना है, फिर बाद में आप कंपेयर कर सकते हो कि आपका करेंसी कितने के इक्वल हो गई, ठीक है। ये कितने, ये मान लीजिए कि यूरो ले लिया कि भाई एक यूरो इतने डॉलर के बराबर है, एक वन रुपी कि इतने डॉलर के बराबर है, ठीक है। तो एक यूरो कितने रुपीस के बराबर होगा, क्लियर हुआ। जैसे गोल्ड का हुआ है ऐसे यू, अ, किसके अगेंस्ट रख देंगे, डॉलर के अगेंस्ट रख देंगे। This system give birth to International Monetary Fund. इस सिस्टम ने किसको जन्म दिया है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को, ठीक है। इसकी वजह से जिसे सेंट्रल इंस्टीट्यूशन माना गया इंटरनेशनल मॉनेटरी सिस्टम का, ठीक है। तो ये आपका फिक्स्ड Exchange Rate था। आई होप आपको ये जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.